Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. Well, ये जो Video है, इस Video में मैं आपको बताने वाली हूँ one shot revision of chapter number first of your subject science. तो Science का जो पहला चैप्टर है जिसका नाम है nutrition in plants, उसके लिए ये कंप्लीट रिवीजन Video है। आप जब इस पूरे Video को देखेंगे आपने एग्जाम से पहले या फिर अगर आप चाहते हैं कि भाई आ, कुछ एक शॉर्ट में मुझे पूरा चैप्टर का एक रिवीजन मिल जाए, तो इस पूरे Video में मैंने वो सारे टॉपिक्स, वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर किए हुए हैं जिसकी मदद से आप अपने एग्जाम को बहुत बेहतर तरीके से दे सकते हैं। साथ ही साथ इस Video में आपको सारे सॉल्यूशन सॉल्व करने के लिए भी आपको ये Video देखना बहुत ज़रूरी है। तो मतलब जब आप एग्जाम्पलर का सॉल्यूशन करें, चाहे एनसीईआरटी सॉल्यूशन करें, चाहे आप एग्जाम की प्रिपरेशन करें, ये जो वन शॉट रिवीजन मैं आपको करवाने वाली हूँ ये पूरी सारी की सारी चीज़ों में आपको हेल्प करेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं one shot revision of chapter number first, जिसका नाम है nutrition in plants. तो वेल सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं आपको बता दूं कि इस पूरे Video में हम कौन-कौन से टॉपिक को कवर करेंगे, तो फटाफट से देख लेते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि why nutrition is important for all organism. ये टॉपिक को लेने का इसलिए मतलब है क्योंकि बहुत सारी जगह आपसे पूछा जाता है कि न्यूट्रिशन क्यों जरूरी है सारे ऑर्गेनिजम्स में। Then nutrition actual में होता क्या है, और उसके बाद हम देखेंगे ऑटोट्रॉप्स और हेटरोट्रॉप्स क्या होते हैं। साथ ही साथ फोटोसिंथेसिस की मेथड पूरी हम डिस्कस करेंगे, पैरासाइट प्लांट्स कौन से होते हैं, इंसेक्टिवोरस प्लांट्स कौन से होते हैं, स्पेरोट्रॉप्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे, और how nutritions are replenished in the soil, और कैसे ये जो न्यूट्रिशंस है वो वापस से आपकी सॉइल में जाकर के मिल जाते हैं। तो ये अपने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। इन्हीं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जब आप पूरा पढ़ लेंगे तो आपको पूरा चैप्टर एक बार में क्लियर हो जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले पॉइंट से कि why nutrition is important for all organism. Well, organisms की बात करें तो सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स की हम बात कर रहे हैं, जैसे कि प्लांट्स, एनिमल्स, ओके, ह्यूमंस और ऐसे आ, सारे ऑर्गेनिजम्स जो कि हमें दिखाई नहीं देते, जैसे कि बैक्टीरिया, फंगी, अमीबा, इन सब के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो वेल सभी में न्यूट्रिशन की क्यों जरूरत होती है, ये सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो न्यूट्रिशन की जरूरत क्यों है, आप अपनी ह्यूमन बॉडी से सोचिए। हमारी ग्रोथ के लिए, हमारी बॉडी के मेंटेनेंस के लिए, रिप्रोडक्शन के लिए और रिपेयर के लिए, इन सारी तीनों चारों चीजों के लिए न्यूट्रिशन की जरूरत पड़ती है। तो अगर देखा जाए तो न्यूट्रिशन किसी भी प्लांट की, किसी भी ह्यूमन बॉडी की या अपन लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो सारे ऑर्गेनिज्म के प्रॉपर ग्रोथ के लिए, उनका प्रॉपर रिपेयर हो सके, रिपेयर मतलब किसी तरीके की अगर डिसीज हो गई है तो उससे फाइट करने के लिए, अगर मेंटेनेंस का क्या मतलब है? मेंटेन का मतलब यह है कि किसी भी एटमॉस्फेरिक कंडीशन में उसकी बॉडी जो है वो उस एटमॉस्फेरिक कंडीशन को झेल सके, ठीक है, अडॉप्ट कर सके। और दूसरा है रिप्रोडक्शन के लिए, मतलब जैसे प्लांट के रिप्रोडक्शन के लिए, ह्यूमन के रिप्रोडक्शन के लिए, सारे ऑर्गेनिजम्स के न्यू रिप्रोडक्शन का मतलब क्या होता है? एक नया बॉडी बनना, ठीक है। तो उन सभी चीजों के लिए किसकी जरूरत होती है? न्यूट्रिशन की जरूरत होती है। इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि एक हेल्दी बॉडी के लिए जरूरी है कि सारी जरूरी न्यूट्रिशन हमारी बॉडी को मिले। तो क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप इसके लिए याद रखेंगे? So nutrition is the essential organic nutrients living organisms required for. Nutrition क्या होता है? एक एसेंशियल ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स है। क्या है? एसेंशियल ऑर्गेनिक न्यूट्रिशंस, जिसके क्यों जरूरत पड़ती है? ताकि प्रॉपर ग्रोथ हो, प्रॉपर मेंटेनेंस हो, प्रॉपर रिप्रोडक्शन हो और रिपेयर हो। ये चार पॉइंट जरूर आपको याद रखना है। Clear? Well, this is an essential process for the organism survival. या हम इन शॉर्ट कह सकते हैं कि किसी भी चीज के सर्वाइवल के लिए इस अर्थ पे जिसको अच्छे प्रॉपर तरीके से सर्वाइव करना है उसके लिए जरूरी है कि ये सारे न्यूट्रिशंस हो और सारे न्यूट्रिशंस के साथ ये सारी चारों चीजें हो, तभी जाकर के वो सर्वाइव कर पाएगा। Living organisms require energy to survive. This energy is derived from the nutrients और फूड। ठीक है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो एनर्जी को क्यों चाहिए होते हैं? ताकि वो सर्वाइव कर सके। और ये एनर्जी एक्चुअल में मिलती कहाँ से है? तो इस एनर्जी की बात करें तो ये ज़रूरी एनर्जी या फिर ये जो ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स हैं वो फूड से मिलते हैं। क्लियर? तो चलिए यहाँ से आपको इस पहली स्लाइड से ये चीज क्लियर हो गई है कि न्यूट्रिशन क्या है। तो न्यूट्रिशन वो जरूरी एसेंशियल ऑर्गेनिक मैटर है। क्या वर्ड याद रखना है? एसेंशियल ऑर्गेनिक मैटर है, न्यूट्रिएंट्स है जो कि हमारी बॉडी के ग्रोथ के लिए, मेंटेनेंस के लिए, रिप्रोडक्शन और रिपेयर के लिए जरूरी होता है। और साथ ही साथ हम ये कह सकते हैं कि ये हमारे सर्वाइवल के लिए जरूरी चीज है। ठीक है, सो अब ये न्यूट्रिएंट्स को अगर अपन और एक्सप्लेन करें कि न्यूट्रिशन की क्यों जरूरत होती है, तो न्यूट्रिशन को अगर अपन एक्सप्लेन करना चाहें तो किस तरह से करेंगे? Nutrition is defined as the process of obtaining food and utilising it by an organism. Nutrition का मतलब क्या होता है? प्रोसेस ऑफ ऑब्टेनिंग फूड, मतलब फूड को पाने की जो प्रोसेस होती है उसे हम न्यूट्रिशन कहेंगे, और utilising it by an organism, और हमारी बॉडी उसे किस तरह से यूटिलाइज कर रही है, ये पूरी प्रोसेस जो है वो न्यूट्रिशन कहलाएगी। Nutrition is one of the key process of obtaining energy from food. ठीक है, न्यूट्रिशन की मदद से ही हम क्या कर पाते हैं, हम फूड से एनर्जी को ले पाते हैं। तो ये दोनों पॉइंट्स याद रखना है कि वो प्रोसेस जिसमें हम फूड को खाते हैं या यूट-, या उसको यूटिलाइज करते हैं हमारी बॉडी के अंदर। दूसरी चीज जिसकी मदद से हमें एनर्जी मिले फूड से, उसे न्यूट्रिशन कहते हैं। अब अगर हम प्लांट की न्यूट्रिशन की बात करें तो प्लांट में तीन इंपॉर्टेंट न्यूट्रिशन होते हैं, जैसे कि पहला नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम। ठीक है, together they make up the trio known as NPK. और ये जो पूरा मिलकर के एक ट्रायो बनाता है एनपीके। मतलब देखिए न्यूट्रिशन, अब अपन किसकी बात कर रहे हैं, nutrition in plants की बात कर रहे हैं। तो हम न्यूट्रिशन को तो समझ गए कि न्यूट्रिशन क्यों है, क्या होता है, और हमने ये भी बता दिया आपको कि सारे ऑर्गेनिजम्स में न्यूट्रिशन की जरूरत क्यों है। तो क्यों जरूरत है अभी हम पढ़ चुके हैं इससे पहले वाली स्लाइड में। अब आप दूसरी चीज क्या थी कि न्यूट्रिशन को अगर एक्सप्लेन करना है तो कैसे करोगे, process of obtaining food and utilising it by any organism, किसी भी ऑर्गेनिज्म के द्वारा उसको यूटिलाइज करना। अब बात वापस आ जाते हैं हम प्लांट्स में कि अगर प्लांट्स के न्यूट्रिशन की बात करें तो उनमें कौन-कौन से न्यूट्रिशन की सबसे ज्यादा जरूरत होती है। तो पहले आप याद रखिएगा nitrogen, phosphorus and potassium. Nitrogen को हम एन से, फास्फोरस को पी से एंड पोटेशियम को के से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर इनका शॉर्ट फॉर्म अगर निकालें तो एनपीके। तो सबसे ज्यादा किसी प्लांट को न्यूट्रिशन की जिस, जिन न्यूट्रिशंस की जरूरत होती है वो होते हैं ये एनपीके। ये वर्ड आपको याद रखना है, ठीक है। So other important nutrients are calcium, magnesium and sulphur. Well देखिए जो प्लांट्स है, जो पूरी प्लांट की बॉडी होती है उसके अलग-अलग पार्ट पे उसे अलग-अलग तरीके के न्यूट्रिशन की रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन सबसे ज्यादा जो उसकी ग्रोथ में इंपॉर्टेंट होते हैं वो होते हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। इसके अलावा भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जिनकी जरूरत एक प्लांट को होती है। जैसे कि अगर आप यहाँ पर <coughs> स्क्रीन के ऊपर इस पिक्चर को अगर ध्यान से देखें तो आप देख सकते हो कि इसमें ये जो एसेंशियल जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं सभी के नाम हैं। अब इतने सारे नाम हमें कभी-कभी स्किप हो जाएंगे, तो इसलिए जरूरी है कि आप एनपीके को याद रखिए, नाइट्रोजन, पोटेशियम एंड, अ, फास्फोरस को, और साथ ही साथ कौन से याद रखेंगे, कैल्शियम, मैग्नीशियम एंड सल्फर। अब यहाँ पे जो लिस्ट बनी हुई है इसमें आपको ये दिखेगा कि कौन सी चीज प्लांट को कहाँ से मिलती है, जैसे carbon, hydrogen, oxygen and nitrogen. अब इन तीनों का नाम तो हम सबसे ज्यादा सुने हुए हैं, कार्बन डाइऑक्साइड का भी, हाइड्रोजन का भी, ऑक्सीजन का भी और नाइट्रोजन का भी। तो ये सारे जो एसेंशियल एलिमेंट्स हैं ये कहाँ से मिलते हैं, ऑब्वियस सी बात है गैसियस फॉर्म में ये रहते हैं, तो ये हमें एयर से मिलेंगे। तो source from air, water and soil. अब वाटर और सॉइल में कैसे, मैम ने तो कहा कि गैसियस है, तो वाटर में सॉल्यूबल फॉर्म में जो गैस रहती है और जो सॉइल के अंदर उनके पार्टिकल के अंदर जो गैसेस, अ, फ्लो करती है वो गैस जो है वो प्लांट यूज करता है। तो याद रखिएगा जो essential part carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen है, ये सभी उसको एयर, वाटर और सॉइल से मिल सकते हैं। बाकी के जितने भी एसेंशियल्स आपको यहाँ पर एलिमेंट्स दिख रहे हैं या न्यूट्रिएंट्स दिख रहे हैं, जैसे कि हम बात करें फास्फोरस की, पोटेशियम की, calcium, magnesium, sulphur, boron, zinc, copper, manganese, iron, chloride and molybdenum, ये सभी सारी की सारी चीजें प्लांट को फर्टिलाइजर्स से मिल जाती हैं और सॉइल से मिल जाती है। सॉइल में कई तरीके का मैन्योर डलता है, फर्टिलाइजर्स डलते हैं, जिनमें ये सारे न्यूट्रिएंट्स ऑलरेडी रहते हैं। ओके, तो यहाँ से क्या चीज़ सीखने को मिली? यहाँ से हमें ये चीज़ सीखने को मिली कि प्लांट के लिए जो ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स हैं वो है N P K. N means nitrogen, P means phosphorus and K means potassium. इसके अलावा कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर भी अदर इंपॉर्टेंट न्यूट्रिशंस हैं। अगर आपको और ज़्यादा याद रख पाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप उसको भी लिख सकते हैं, लेकिन ये छह जो नाम दिए मैंने यहाँ पर, इनको आपको याद रखना ही रखना है, जिसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन सा है? एनपीके। न्यूट्रिएंट्स को कैसे एक्सप्लेन करेंगे? तो न्यूट्रिशन को कैसे एक्सप्लेन करेंगे is nutrition is defined as the process of obtaining food, food को ऑब्टेन करने की process and utilize it by on, by an organism, और ऑर्गेनिज्म उसको किस तरह से यूटिलाइज करता है। क्लियर? तो चलिए यहाँ पे न्यूट्रिशन की डेफिनेशन तो हमें समझ में आ गई। अब इसके बाद जो जरूरी पॉइंट है या जरूरी टॉपिक है आपके इस चैप्टर का, वो है ऑटोट्रॉप्स और हीट्रोट्रॉप्स क्या होते हैं। ठीक है, तो ऑटोट्रॉप्स जो है वो आपके ग्रीन प्लांट्स होते हैं, याद रखिएगा। कौन से होते हैं? ग्रीन प्लांट्स। अब ग्रीन प्लांट्स को ऑटोट्रॉप्स क्यों कहते हैं? ऑटो मतलब क्या होता है? ऑटो मतलब होता है खुद का, ठीक है, सेल्फ, ठीक। तो वो सारे ऑर्गेनिजम्स जो अपना खाना खुद बनाते हैं वो सभी ऑटोट्रॉप्स कहलाते हैं। अब जरा आप खुद सोचिए कि हमारे इस पूरे, हमारे इस पूरी अर्थ पर वो ऐसा कौन सा ऑर्गेनिज्म है जो कि अपना खाना खुद बनाएगा? क्या एनिमल्स बना सकते हैं? क्या ह्यूमंस बना सकते हैं? जी नहीं। इवन छोटे-छोटे जो आपके माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो भी अपना खाना खुद नहीं बनाते, किसी ना किसी चीज़ पर डिपेंड करते हैं। तो सिर्फ प्लांट ही हमारे एक ऐसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि अपना फूड खुद प्रिपेयर करते हैं। तो इसीलिए autotrophs are those organisms which can make their own food. याद रखिएगा, कैसे याद रखोगे इस बात को? इस बात को इस तरह याद रखोगे कि ऑटो का मतलब होता है सेल्फ। ओके, ऑटोट्रॉप्स क्या हो जाएंगे? वो सारे ऑर्गेनिजम्स, वो ऑर्गेनिज्म जो कि अपना खाना खुद प्रिपेयर करे वो ऑटोट्रॉप्स होते हैं। ठीक है, याद रखिएगा पॉइंट। क्या क्या पॉइंट याद रखेंगे? Autotrophs are those organisms which can make their own food, जो कि अपना खाना खुद बनाते हैं बाय द यूज ऑफ या फिर from carbon dioxide and water. किसकी मदद से? कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर की मदद से जो अपना खाना खुद बनाए। तो ऐसे कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं? Green plants. ओके, अब बारी आती है अ, इसको और बेहतर तरीके से याद रखने के लिए। तो जैसा मैंने आपको बताया था, ऑटो मतलब होता है सेल्फ, ट्रॉप्स मतलब होता है नरिशमेंट। ठीक है, ट्रॉप्स का मतलब क्या होता है? Nourishment. So the condition necessary for autotrophic nutrition are sunlight, chlorophyll, carbon dioxide and water. अगर ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन चाहिए तो क्या-क्या चीजें जरूरी है? सनलाइट होना चाहिए, क्लोरोफिल होना चाहिए, कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर। ठीक है, animal and most other organisms take food Take in food prepared by the plants. अब ये जितने भी एनिमल्स या फिर दूसरे ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो सभी इन्हीं प्लांट के ऊपर डिपेंड करते हैं। क्लियर? तो पहला याद रहेगा ऑटोट्रॉप्स कौन से होते हैं। अब बारी आती है नेक्स्ट हीट्रोट्रॉप्स की। अब ऑटो मतलब खुद बनाने वाले और हीट्रो कौन से होते हैं? तो heterotrophs are known as consumers. ठीक है, हीट्रोट्रॉप्स को कैसे याद रखोगे? कंज्यूमर के नाम से। कंज्यूमर कौन होगा? जो किसी से अब कुछ चीज को ले या खाने की चीज को ले रहा है। तो heterotrophs are known as consumers. क्या कहते हैं इसे अपन? Consumer, because they consume producers और अदर कंज्यूमर्स। क्योंकि वो क्या करते हैं? प्रोड्यूसर्स को और दूसरे कंज्यूमर्स को कंज्यूम करते हैं। कंज्यूम मतलब कि उनका यूज करते हैं। अब ये लाइन थोड़ी सी टिपिकल हो गई है। क्यों टिपिकल हो गई है? क्योंकि यहाँ पर हमने दो चीजें लिख दी है कि which, uh, consume because they consume producers and other consumers. अब प्रोड्यूसर्स और अदर कंज्यूमर्स का मतलब क्या होगा? तो वेल, हमारा जो अर्थ है या फिर हमारी जो नेचर है उसमें कई तरीके के एनिमल्स पाए जाते हैं। ठीक है, कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं, कुछ ग्रास ईटिंग एनिमल्स होते हैं जो कि क्या करते हैं, सिर्फ प्लांट्स को खाते हैं, जिसको अपन हर्बेरियर्स कहते हैं। ठीक है, कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जो कि क्या करते हैं, प्लांट को भी खाते हैं और जो दूसरे कंज्यूमर्स हैं, कंज्यूमर्स कौन होते हैं, जो कि प्लांट को खाएं, क्योंकि वो कंज्यूम कर रहे हैं उसे, तो जो कि प्लांट को भी खाएं और दूसरे कंज्यूमर्स को भी खाएं, तो प्लांट को प्रोड्यूसर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रोड्यूसर, क्योंकि वो अपना खाना खुद बनाता है। तो जो प्रोड्यूसर को भी खाए और क्या करते हैं, कंज्यूमर्स को भी खाए, उसको अपन ऑमनिवर्स कहते हैं। और ऐसे कुछ एनिमल्स होते हैं जो कि सिर्फ और दूसरे कंज्यूमर्स को ही खाते हैं, मतलब एनिमल्स को ही खाते हैं, जिसे अपन कार्निवर्स कहते हैं। इसलिए यहाँ पर जो नेक्स्ट हीट्रोट्रॉप्स है उसकी डेफिनेशन क्या दी हुई है, heterotrophs are known as the consumer because, ठीक है, हीट्रोट्रॉप्स को कंज्यूमर कहा जाता है because they consume producers and other consumers या और अदर कंज्यूमर्स। और इसलिए लगाया है क्योंकि जरूरी नहीं कि सारे हीट्रोट्रॉप्स जो है वो प्रोड्यूसर को खाएं, नहीं, और ये भी जरूरी नहीं कि सारे हीट्रोट्रॉप्स कंज्यूमर और प्रोड्यूसर दोनों को खाएं। ठीक है, इसके कुछ एग्जाम्पल्स कौन-कौन से होते हैं, dogs, birds, fish, humans are all examples of heterotrophs. आप और भी सारे एग्जाम्पल्स लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर जो अपन ने एग्जाम्पल्स दिए जैसे डॉग्स, डॉग्स क्या करते हैं, प्लांट भी खा सकता है और आपकी दूसरी चीजें भी खा सकते हैं जो कि छोटे-छोटे एनिमल्स हैं उनको भी खा सकते हैं। बर्ड्स की बात करें तो बर्ड्स भी कई तरीके की होती हैं, ओमनीवर्स भी होती हैं और कार्निवर्स भी होती हैं और हर्बेरियर्स भी होती हैं। फिशेस में भी ऐसा होता है, ह्यूमंस जो है वो दोनों हो सकते हैं, क्या, एक तो जो कि सिर्फ प्लांट्स को खाएं या फिर ऐसे भी हो सकते हैं जो कि प्लांट और एनिमल्स दोनों को खाते हैं। ठीक है, तो इसलिए ये एग्जाम्पल्स हैं किसके, हीट्रोट्रॉप्स के। तो हीट्रोट्रॉप्स क्या होते हैं, heterotrophs are known as the consumers because they consume producers और अदर कंज्यूमर्स।
Heterotrophs occupy the second and third levels in a food chain, food chain and a sequence of organism that provide energy and nutrients for other organisms. ठीक है, हेटेरोट्रॉफ्स के अगर ये छोटा सा एक और चीज़ बताई हुई है कि हेटेरोट्रॉफ्स को अगर फूड चेन में ड्रॉ किया जाए तो वो सेकेंड या थर्ड पोजीशन में अप लेते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली बात है फर्स्ट पोजीशन किसकी होती है, प्लांट की होती है। प्लांट के बाद ही दूसरी चीज़ें होती है, क्योंकि प्लांट को खाते हैं फिर दूसरे एनिमल्स उनको कोई और खाता है, तो फूड चेन में इनका जो हिस्सा होता है वो सेकेंड और थर्ड पोजीशन का होता है। क्लियर? तो आपको अगर हेटेरोट्रॉफ्स की डेफिनेशन याद रखनी है तो आपको ये जो लाइन मैंने यहाँ पर लिखी हुई है ये बहुत अच्छे से याद होनी चाहिए, सिंपल। ठीक है, और सिंपल वे में याद रखना चाहोगे तो भाई आपके ऑटोट्रॉफ्स जो कि अपना खाना खुद बनाए, हेटेरोट्रॉफ्स जो कि अपना खाना खुद नहीं बनाते, वो किसी और ऑर्गेनिज्म पर डिपेंड होते हैं, उसे अपन हेटेरोट्रॉफ्स कहते हैं। क्लियर? तो यहाँ से ऑटोट्रॉफ्स और हेटेरोट्रॉफ्स आपको आई होप समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो वेल जब आपका एग्जाम हो या अगर आप चाहते हैं कि एक फटाफट से रिवीजन हो जाए किस चैप्टर में क्या है, तो ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्प कर सकता है। ठीक है, तो चलिए इसी के साथ आगे बढ़ेंगे। इसका नेक्स्ट जो आपका टॉपिक, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो है फोटोसिंथेसिस। ठीक है, अब फोटोसिंथेसिस क्या होता है, तो सिंपल अगर अपन दो तीन पॉइंट याद रखना चाहें तो फोटोसिंथेसिस ये, ये की जो प्रोसेस है, एक तरीके की पहली चीज तो क्या याद रखना है कि ये प्रोसेस है। क्या है? प्रोसेस, जो कि कौन करता है, दूसरी चीज प्लांट करते हैं। तीसरी चीज आपको ये कर, ये याद रखनी है कि ये वो प्रोसेस है जिसकी मदद से जो प्लांट है अपना फूड प्रिपेयर करते हैं। ठीक है, ये तीनों पॉइंट्स याद रहेंगे। फोटोसिंथेसिस एक तरीके की प्रोसेस है, ये प्लांट्स करते हैं और इसकी मदद से ये अपना खाना खुद बनाते हैं। फोटोसिंथेसिस के लिए ज़रूरी चीज़ें कौन-कौन सी होती है, तो फोटोसिंथेसिस के लिए ज़रूरी चीज़ें हैं कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, सनलाइट। ठीक है, और, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर अपन और डिटेल में जाए तो क्लोरोफिल की ज़रूरत होती है, ठीक है, एयर की ज़रूरत होती है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये फोटोसिंथेसिस में एसेंशियल हैं। क्लियर? तो चलिए पॉइंट वाइज पॉइंट याद रखते हैं और समझते चलते हैं कि फोटोसिंथेसिस प्रोसेस क्या होती है। तो during photosynthesis plant, plant take in carbon dioxide and water from the air and soil. Photosynthesis की जो मेन प्रोसेस होती है उसमें आपको यही चीज़ याद रखनी है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है और जो पानी है वो प्लांट लेते हैं in the presence of sunlight. किसकी प्रेजेंस में? सनलाइट के प्रेजेंस में। तो फोटोसिंथेसिस के मेथड में प्लांट जो है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को क्या करते हैं, अंदर लेते हैं। पानी को कैसे लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को कैसे लेते हैं, दोनों पॉइंट याद रखना है। कार्बन डाइऑक्साइड को ये अपनी लीव्स की मदद से एब्जॉर्ब करते हैं क्योंकि इनकी लीव्स में होता है स्टोमेटा, ठीक है, जिसकी मदद से ये कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करने का काम करते हैं।
पानी को कैसे लेंगे? पानी को ये लेते हैं by the help of roots, ठीक है। रूट्स की मदद से वाटर का सर्कुलेशन ये अपने प्लांट के अंदर करते हैं। और साथ ही साथ ये जो रूट है ये और ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं सॉइल के अंदर जितनी भी एयर है उसको भी एब्जॉर्ब करने के। इसलिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है carbon dioxide and water from the air and soil. Water को कहाँ से लेते हैं? एयर से क्या लेंगे? कार्बन डाइऑक्साइड। और वाटर कहाँ से लेते हैं? सॉइल से। साथ ही साथ जो एयर है वो ये कहाँ से ले सकते हैं? ये सॉइल से भी ले सकते हैं। वो एयर कौन सी होती है? वो एयर होती है ऑक्सीजन, ठीक है। मतलब ये कार्बन डाइऑक्साइड तो लेते ही लेते हैं, साथ में ऑक्सीजन का भी यूज करते हैं। ये पॉइंट याद रखिएगा कि प्लांट जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस ऑक्सीजन दोनों एयर को लेते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से क्या करते हैं? फूड प्रिपेयर करते हैं। और ऑक्सीजन की मदद से क्या करते हैं? जो फूड इनका आता है उसको ये ग्लूकोज फॉर्म में या फिर उसको इस फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं ताकि इनको एनर्जी मिल सके और ये ग्रोथ कर सके, ठीक है। तो दोनों ही गैसेस प्लांट के अंदर जरूरी हैं, ठीक है। ये पॉइंट क्या है ये आगे और समझ लेते हैं। This transforms the water into oxygen and the carbon dioxide into glucose, ठीक है। सबसे पहले क्या करता है प्लांट? प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को अपने अंदर लेता है। कार्बन डाइऑक्साइड को ये ग्लूकोज में और पानी को ऑक्सीजन में कन्वर्ट करता है। किस में कन्वर्ट करता है? ऑक्सीजन, पानी को ऑक्सीजन में और कार्बन डाइऑक्साइड को ग्लूकोज में। The plant then release the oxygen back into the air. अब जो भी ऑक्सीजन बनती है उसको एयर में छोड़ देता है and stores energy within the glucose molecule. और जो भी कार्बन डाइऑक्साइड ग्लूकोज में कन्वर्ट हुआ है उसको as a form of energy glucose के फॉर्म में स्टोर करके रखता है, ठीक है। Leaves are the food factories of the plant. ये जो लीव्स होती हैं प्लांट की वही फूड फैक्ट्री होती हैं। Therefore all the raw material must reach the leaf. इसलिए जरूरी क्या होता है कि जितना भी रॉ मटेरियल है वो लीफ तक पहुंचे। दैट मीन्स वाटर या फिर गैस या जितना भी ग्लूकोज है वो सब कहाँ पहुंचना चाहिए? लीव्स पर पहुंचना चाहिए। Water and minerals present in the soil are absorbed by the roots and transported to the leaves. ठीक है, जितना भी पानी आपका सॉइल के अंदर रहता है या एयर सॉइल के अंदर रहती है वो सभी जो रूट्स हैं वो एब्जॉर्ब करके अंदर की तरफ भेजती हैं, ठीक है। तो आप कैसे याद रखोगे इस चीज को, कैसे फोटोसिंथेसिस की मेथड याद रखोगे? तो ये डायग्राम अच्छे तरीके से एक तो देख लो, ठीक है। अब इस डायग्राम में आप देख सकते हो कि कार्बन डाइऑक्साइड अंदर की तरफ आ रही है, ऑक्सीजन बाहर जा रही है, सनलाइट की प्रेजेंस है, ग्लूकोज बन रहा है लीव्स के ऊपर, जो आपकी रूट्स है वो नीचे सॉइल में है जहां से उसको वाटर, मिनरल्स और एयर भी मिल रही है, ठीक है। तो आपको दो तीन स्टेप्स में बस फोटोसिंथेसिस को याद रखना है कि फोटोसिंथेसिस की जो प्रोसेस है वो सनलाइट की प्रेजेंस में होती है। पहली चीज आपको ये याद रखनी है, किस प्रोसेस, किस प्रेजेंस में रहती है, in the presence of sunlight. इस प्रोसेस में होता क्या है, इस प्रोसेस में प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं in the presence of sunlight, और इस तरह से ये कार्बन डाइऑक्साइड को ग्लूकोज में और वाटर को ऑक्सीजन में कन्वर्ट करते हैं। जो ग्लूकोज इन्होंने बनाया है वो इनके लीव्स के अंदर स्टोर रहता है और ये जो ऑक्सीजन है ये एटमॉस्फेयर में रिलीज कर देते हैं। ठीक है, अब ये जो ग्लूकोज है इससे एनर्जी तभी मिलती है जब ऑक्सीजन का इसके साथ में क्या हो सके, इसके साथ में रिएक्शन हो सके, क्योंकि ऑक्सीजन इसके साथ रिएक्शन करती है और एनर्जी प्रोड्यूस करती है। ठीक है, तो कुछ अमाउंट में जो प्लांट्स हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड को भी रिलीज करते हैं। क्लियर? अब ये तो रही दिन की बात। दिन में क्या हुआ, सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड ये एब्जॉर्ब करेंगे और ऑक्सीजन को रिलीज करेंगे और कुछ अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड का कंटेंट भी ये बाहर निकालते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि जो रूट आपकी सॉइल में ऑक्सीजन जो कि एयर पार्टिकल सॉइल के अंदर रहते हैं उसे ये जो रूट्स है वो एब्जॉर्ब कर लेती है और वो ऑक्सीजन फिर इस, अ, मौजूदा ग्लूकोज को जो कि इनके लीव्स में होते हैं उस पर जाकर रिएक्शन करते हैं और जब ये दोनों आपस में रिएक्शन करते हैं ऑक्सीजन प्लस ये जो आपका, अ, ज़रूरी ग्लूकोज है तो उससे एनर्जी रिलीज होती है कार्बन डाइऑक्साइड, और वो एनर्जी जो कि आपके प्लांट के ग्रोथ के लिए ज़रूरी होती है, तो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जाएगी। अब रात के टाइम पर क्या हुआ, रात के टाइम पर सनलाइट नहीं थी। ठीक है, जब सनलाइट नहीं होती है तो उस केस में क्या होता है, उस केस में सिर्फ ये क्या करते हैं, ऑक्सीजन जो कि इनको सॉइल से मिलती है उसकी हेल्प से ये काम करते हैं और जितना भी इनका स्टोर्ड फूड है फिर उससे एनर्जी प्राप्त करते हैं। ये एनर्जी कैसे मिलती है, ऑक्सीजन की हेल्प से, क्योंकि अब ऑक्सीजन का यूज करा जा रहा है फूड से एनर्जी निकालने के लिए, इसलिए उससे एक एनर्जी प्रोड्यूस होती है प्लस कार्बन डाइऑक्साइड। तो रात में जो प्लांट्स हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करेंगे। क्लियर? तो ये जरूरी पॉइंट्स जो थे वो आपको याद रखना है। और carbon dioxide from air is taken in through the tiny pores present on the surface of leaves. अब ये तो अपन एक पूरी ओवरऑल प्रोसेस समझ ली थी। अब ये समझिए कि इसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है, वो कैसे अंदर आती है। तो इनके लीव्स में टाइनी टाइनी से पोर्स होते हैं जिनके चारों तरफ गार्ड सेल्स होती हैं। क्या होती हैं? गार्ड सेल। गार्ड का मतलब जो उसको प्रोटेक्ट करने का काम करे। उन टाइनी पोर्स को हम कहते हैं स्टोमेटा। तो स्टोमेटा के हेल्प से ही ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो आपकी लीव्स के अंदर जाती है। Water and minerals are transported to the leaves by the vessels which run like pipes throughout the root, the stem, the branches and the leaves. अब ये जो पानी और मिनरल्स है वो कहाँ से आता है? वो आता है आपके रूट से। ठीक है, रूट में होते हैं रूट हेयर। रूट हेयर जैसे कि आप ये देख पा रहे हो, तो ये रूट हेयर क्या करते हैं, एक तरीके से पानी को ऊपर की तरफ क्या करेंगे, एब्जॉर्ब करने का काम करेंगे। अब इसमें दो तरीके की चीजें और होती हैं जो कि आप आगे के चैप्टर में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, तो ये क्योंकि रिवीजन है। जाइलम, जाइलम क्या करेगा, जाइलम एक तरीके का वेसल होता है, पाइप की तरह होता है। ये क्या करता है, इस पानी को इसके दूसरी दूसरी ब्रांचेस में, स्टेम में, लीव्स तक, इसके टॉप पोर्शन तक पहुँचाने का काम करता है। तो इस तरीके से पानी जो है वो लीव्स तक पहुँच जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड तो ये लीव्स खुद ही एब्जॉर्ब कर लेती हैं।
They form a continuous path or passage for the nutrients to reach the leaf. They are called the vessels. ये जो वेसल्स हैं वो कंटिन्यूसली काम करती हैं। क्या काम करती हैं वेसल्स? पाइप की तरह जो जाइलम का नाम लिया, तो ये वेसल्स कंटिन्यूसली जो पानी है उसको ऊपर तक पहुंचाने का काम करेंगी। क्लियर? चलिए, तो यहाँ तक ये चीज़ क्लियर हो गई। अब मैं और अच्छे से आपको बताऊंगी एक एक पॉइंट के बारे में कि फोटोसिंथेसिस में किन किन पॉइंट्स को आपको और याद रखना है। The leaves have the green pigmented called the chlorophyll. अब यहाँ पर अपन ने स्टोमेटा के बारे में जाना कि लीव्स के अंदर क्या होते हैं, स्टोमेटा होते हैं, जिससे वो गैसेस को एक्सचेंज करती हैं, जो कि चारों तरफ से गार्ड सेल से कवर होती हैं। इसके अलावा हमने आपको क्या बताया, वेसल्स के बारे में बताया, जो कि रूट से आने वाले पानी को दूसरे पार्ट तक पहुंचाएगी। क्लियर? अब क्या की बारी आती है, क्लोरोफिल। आपने ये भी सुना होगा कि क्लोरोफिल होता है, तो क्लोरोफिल क्या होता है, तो ग्रीन पिगमेंटेड, ठीक है, इस तरह से ग्रीन ग्रीन तरीके के डॉट्स होते हैं एक्चुअल में लीव्स के अंदर, जिसको हम क्लोरोफिल कहते हैं। It helps the leaves to capture the energy of the sunlight. इसकी मदद से जो लीव्स हैं वो सनलाइट एनर्जी को कैप्चर करते हैं। This energy is used to synthesize food from carbon dioxide and water. और इसी एनर्जी की वजह से ये कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर की मदद से अपना फूड प्रिपेयर कर पाते हैं। Since the synthesis of food occur in the presence of sunlight, it is called the photosynthesis. Photo का मतलब होता है लाइट और सिंथेसिस का मतलब होता है कंबाइन। तो लाइट के कॉम्बिनेशन से जब फूड बनने की प्रोसेस होती है उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस कहते हैं। क्लियर? तो क्या क्या आपने इससे जरूरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ध्यान में रखे हैं फोटोसिंथेसिस से, चलिए जानते हैं। तो जैसा अभी हमने फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस को समझा, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस जब आप समझ गए हैं तो आपको उसमें कई सारे इंपॉर्टेंट वर्ड सीखने को मिले, टर्म सीखने को मिले, जैसे स्टोमेटा। ठीक है, तो स्टोमेटा क्या होता है इसके बारे में याद रखिएगा, क्योंकि अलग से पूछा जा सकता है कि what do you mean by stomata. तो स्टोमेटा क्या है, जैसा अपन ने पढ़ा, टाइनी पोर्स और opening on the surface of a leaf. ठीक है, आप देख रहे हो कि एक लीफ है, ठीक है, इसकी सरफेस पे बहुत अगर अपन माइक्रोस्कोप से देखेंगे, ठीक है, तो इस तरह से आपको स्ट्रक्चर दिखेगा। ठीक है, अब इस स्ट्रक्चर में बहुत एक जरूरी नहीं कि एक ही स्टोमेटा, कई सारे होते हैं, कई सारे छोटे-छोटे पोर्स होते हैं। ठीक है, अब ये देखिए ये ओपनिंग है, जब ये ऑक्सीजन या कार्बन कार्बन डाइऑक्साइड को जब ये ले लेती है तो क्लोज हो जाती है। ठीक है, अब ये जो स्टोमेटा है इस तरह से ही दिखेगा, ये देखिए गार्ड सेल ये है, ठीक है, गार्ड सेल मतलब ऊपर से कवर होती हैं, तो ये इस तरह से पोर्स दिखते हैं। ये स्टोमेटा है, इसके ऊपर गार्ड सेल है, तो इस तरह से आपको पूरा स्ट्रक्चर दिखेगा। ठीक है, तो ये स्टोमेटा और गार्ड सेल पूरा मिलकर के क्लोरोफिल इस तरह से बना लेते हैं। क्लियर हो गया? तो स्टोमेटा क्या होता है, टाइनी पोर्स और opening on the surface of a leaf. ठीक है, Evaporation of water in plants in the form of vapor take place through the stomata during the transpiration. ठीक है, ये क्या क्या करती हैं, तो सबसे पहले evaporation of water in the plants. ठीक है, प्लांट में जो पानी का एवोपरेशन होता है, एवोपरेशन का मतलब बाहर एटमॉस्फेयर में पानी का जाना, इसकी वजह से जो लीव्स है ना ये आपको हल्की सी मॉइस्ट लगती हैं। तो जो एवोपरेशन ऑफ वाटर है वो भी स्टोमेटा करता है, किस प्रोसेस में? ट्रांसपीरेशन की प्रोसेस में, ठीक है। दूसरी चीज एक्सचेंज ऑफ गैसेस। दूसरी चीज क्या करता है स्टोमेटा? गैसेस को एक्सचेंज करता है। अब गैसेस कौन सी हो सकती है? ऑक्सीजन भी हो सकती है और कार्बन डाइऑक्साइड तो आपने पढ़ा ही है, होती ही है। Also take place through the stomata, exchange of gases भी होता है। तो स्टोमेटा के बारे में पहली चीज टाइनी पोर है, ठीक है। दूसरी चीज क्या याद रखेंगे? दूसरी चीज आपको याद रखनी है एवोपरेशन ऑफ वाटर करता है और एक्सचेंज ऑफ गैसेस करता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, गार्ड सेल्स। अब इसमें क्या होती है, मैंने आपको बताया स्टोमेटा गार्ड सेल से प्रोटेक्टेड होता है। तो guard cells are cells surrounding each stomata, ठीक है। तो ये जो स्टोमेटा आप देख रहे हो, हर एक स्टोमेटा जो है वो गार्ड सेल्स से सराउंडेड होता है, ठीक है। They help to regulate the rate of transpiration by opening and closing the stomata. इस स्टोमेटा को ओपन करने का और क्लोज करने का काम ये गार्ड सेल्स ही करते हैं, जिससे प्रॉपर तरीके से ट्रांसपिरेशन हो पाए, ठीक है। Light is the main trigger for the opening and closing. अब हमने ये देख लिया कि जो स्टोमेटा है उसको ओपन और क्लोज करने का काम ये गार्ड सेल्स ही करती हैं। अब ये ओपन और क्लोज कैसे होते हैं? तो लाइट की वजह से, लाइट की वजह से ये ओपन होती है और लाइट की वजह से ये क्लोज होती है। ओपन और क्लोज किसकी वजह से होती है? लाइट की वजह से। लाइट पड़ती है गार्ड सेल्स पर और गार्ड सेल्स क्या कर देती है? स्टोमेटा को छुपा देती है तो वो क्लोज हो जाता है, ओपन कर देती है तो वो ओपन हो जाता है। So in plant cells vacuoles help maintaining the water balance, ठीक है। अब ये जो प्लांट के जो सेल्स होती हैं, ठीक है, उसमें वैक्यूल्स होते हैं, ठीक है। अब गार्ड सेल्स तो अपन ने पढ़ लिया, साथ ही साथ यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको नेक्स्ट मैं आपको डायग्राम दिखाती हूँ, उसमें वैक्यूल भी होते हैं इनके साथ साथ। तो भाई गार्ड सेल्स तो आपके क्या कर रही हैं, उसको ट्रांसपिरेशन के रेट को मेंटेन कर रही हैं, स्टोमेटा को बंद और खोलने का काम कर रही हैं। और ये जो वैक्यूल्स होते हैं ये क्या करते हैं, पानी के बैलेंस को, क्योंकि एक्चुअल में किससे जुड़े होते हैं, जो वेसल्स हैं जो कि पानी को ऊपर पहुंचाने का काम करते हैं, उसी से ये वैक्यूल जुड़े हुए रहते हैं। तो ये पानी के लेवल को मेंटेन करने का काम रखती हैं, ठीक है। जब स्टोमेटा के बारे में आप बताएंगे तो आप बता दीजिएगा कि स्टोमेटा क्या होता है, स्टोमेटा में गार्ड सेल्स का क्या काम होता है और वैक्यूल का काम क्या होता है। क्लियर? तो फोटोसिंथेसिस से जब अपन ने स्टोमेटा के बारे में पढ़ा तो ये समझ में आ गया स्टोमेटा कहाँ होता है, लीव्स पर होता है, ठीक है। देन होता है क्लोरोफिल। तो क्लोरोफिल क्या होता है? Chlorophyll is the green is a pigment that gives plant their green color and it helps plant create their own fruit through the photosynthesis. Again chlorophyll एक ग्रीन पिगमेंटेशन है जो कि मेनली हेल्प करता है फूड को बनाने में। फोटोसिंथेसिस को अगर याद रखना है, फोटोसिंथेसिस के एक टर्म को भी अपन ने पढ़ा, तो फोटोसिंथेसिस क्या टर्म है? The synthesis of food occur in the presence of sunlight, it is called the photosynthesis, जहां पर फोटो मतलब होता है लाइट और सिंथेसिस मतलब होता है कंबाइन।
अगर आप इसकी केमिकल रिएक्शन लिखना चाहें या एक छो-, छोटा सा इसको इक्वेशन से अगर आप रिप्रेजेंट करना चाहें तो आप क्या लिखेंगे, carbon dioxide plus water in the presence of sunlight and chlorophyll क्या बनाएगा, कार्बोहाइड्रेट प्लस ऑक्सीजन। क्या बनाता है, कार्बोहाइड्रेट प्लस ऑक्सीजन। तो ये इक्वेशन आपको याद रखनी है। क्लियर? तो यहाँ पर हमारा टॉपिक खत्म होता है फोटोसिंथेसिस, जिसमें हमने क्या-क्या सीखा, जिसमें हमने आपको बताया कि फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस क्या होती है। ठीक है, सबसे पहले अपन ने ये जाना फोटोसिंथेसिस में कौन सी गैसेस एक्सचेंज होती है और किसकी प्रेजेंस में होती है। ये चीज़ समझने के बाद जब हमने देखा कि भाई फोटोसिंथेसिस में स्टोमेटा जो है वो गैसेस को एक्सचेंज कर रहा है, जिसमें गार्ड सेल्स होती हैं, साथ ही साथ क्लोरोफिल हेल्पफुल होता है, तो फिर हमने स्टोमेटा के बारे में थोड़ा सा पढ़ा कि स्टोमेटा क्या होता है, क्लोरोफिल क्या होता है, और अगर फोटोसिंथेसिस को शॉर्ट में लिखना है तो कैसे लिखेंगे। क्लियर हो गया? तो यहाँ करते हैं इस टॉपिक को खत्म और इसी चैप्टर के नेक्स्ट टॉपिक पर पहुंचेंगे जो कि क्या है, पैरासिटिक प्लांट्स। ठीक है, तो ये पैरासिटिक प्लांट्स कौन से होते हैं, तो आपने या पढ़ा तो अपन ऑलरेडी ये सब पढ़ चुके हैं, फटाफट से रिवीजन चल रहा है तो अपन याद रखेंगे कि ये डायग्राम जैसे कोई पैरासिटिक बोले आपको ये वाला डायग्राम याद होना चाहिए। ठीक है, इसको आपने कई बार देखा होगा कि बड़े बड़े से ट्रीज के ऊपर इस तरीके की बड़े बड़े से ये येलो येलो कलर की ब्रांचेस ऐसे बिछी हुई होती हैं। तो कई बच्चे सोचते हैं कि ये प्लांट का ही पार्ट है, लेकिन ऐसा नहीं होता। ये दूसरा प्लांट है जिसको अपन क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं कस्कूटा। क्या कहते हैं? कस्क्यूटा। कस्कूटा जिसको हिंदी में अमर बेल के नाम से भी जाना जाता है। तो ये जो पैरासिटिक प्लांट क्यों कहला रहा है कस्कूटा, तो कस्कूटा को पैरासिटिक प्लांट इसलिए कहते हैं क्योंकि पैरासिटिक प्लांट वो प्लांट होते हैं जो कि अपना खुद का खाना नहीं बनाते, बल्कि वो सारी ज़रूरी न्यूट्रिशन जो है वो किसी और प्लांट से ले लेते हैं। और कैसे ले लेते हैं? उनके ऊपर रह करके। तो इस तरह से जिस भी प्लांट के ऊपर ये रहते हैं उसको अपन होस्ट प्लांट कहते हैं। तो कस्कूटा एक ऐसा ही प्लांट है जो कि खुद ग्रो नहीं करता सॉइल में, या आप ये कह सकते हो कि ये दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो करेगा, ठीक है, और इसमें खुद का क्लोरोफिल नहीं होता, और जब तक प्लांट में क्लोरोफिल ना हो तो वो अपना फूड खुद प्रिपेयर नहीं कर सकते। यही कारण है कि जो आपका कस्कूटा है वो किसी और प्लांट के ऊपर डिपेंड करता है, इसलिए अपन इसे पैरासिटिक प्लांट कहते हैं। तो क्या जरूरी पॉइंट आप याद रखेंगे पैरासिटिक प्लांट के लिए? तो a parasitic plant is a plant that derives some और all of its nutritional requirement. कुछ ऐसे प्लांट हो सकते हैं जो कि कुछ न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट को पूरा करें किसी और प्लांट से, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो सारे न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट जो है वो दूसरे प्लांट से लेते हैं। तो a parasitic plant is a plant that derives some or all of its nutritional requirement from other living plant. जो किसी दूसरे लिविंग प्लांट से अपनी न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट को पूरा करें उसे अपन पैरासिटिक प्लांट कहते हैं।
इसका एग्जाम्पल आप याद रखिएगा कस्कूटा, जिसको हम हिंदी में अमरबेल के नाम से भी जान, जानते हैं। देन क्यों ये ऐसा करता है, तो it has no chlorophyll and can not make its own food by the photosynthesis. क्योंकि आप देख रहे हो कि ये ग्रीन कलर का ना होकर के येलो कलर का है, तो इसीलिए ये खुद का खाना नहीं बना पाता और ये किसी और प्लांट पर अपने खाना खाने पीने के लिए डिपेंड करता है। Instead, it grows on their other plants, using their nutrition for its growth and weakening the host plant. ठीक है, अब ये भाई ग्रो तो करता है किसी और प्लांट पर, लेकिन अब एक प्लांट है जिसकी खुद की एक थोड़ी सी क्षमता होगी कि भाई मैं इतना ही न्यूट्रिशन बना सकता हूँ, इतने ही न्यूट्रिशन को एक बार में अब्जॉर्ब कर सकता हूँ। तो ऐसे जब अमरबेल या कोई ऐसी चीज़ किसी और प्लांट के ऊपर लग जाती है तो आपने देखा होगा कि कई बार गार्डनर जो है वो हटाते हैं उन्हें। क्यों हटाते हैं? इसलिए हटाते हैं क्योंकि अगर इस तरह से कोई और प्लांट किसी और प्लांट के ऊपर ग्रो करना शुरू कर देगा तो इनके जो न्यूट्रिशन है वो आपस में बट जाएंगे, जिसकी वजह से क्या होगा, जो होस्ट प्लांट है वो उसको इतने न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता और वो बहुत प्रॉपर तरीके से ग्रो नहीं कर पाता और कई बार जल्दी से डेड भी हो जाता है। ठीक है, तो क्योंकि ये जो प्लांट है वो दूसरे प्लांट के ऊपर ग्रो करते हैं तो जो भी होस्ट प्लांट है वो धीरे धीरे वीक होना शुरू कर देता है। इसलिए जनरली क्या किया जाता है, जितने भी टाइप के कस्कूटा प्लांट्स होते हैं उनको वहां से रिमूव कर दिया जाता है। The stems begin to grow and attach themselves to the nearby host plant. इनके जो स्टेम्स होती है वो क्या करती हैं, वो उसी प्लांट पर ग्रो करना शुरू हो जाती है या फिर अपने आप को उससे धीरे धीरे अटैच करना शुरू कर देती हैं। ठीक, तो पैरासिटिक प्लांट के बारे में ये जो सारी ज़रूरी चीज़ें हैं ये याद रखना है कि पैरासिटिक प्लांट कौन सा होता है। ये डायग्राम याद रखेंगे तो याद रहेगा कि जो किसी और प्लांट के ऊपर ग्रो करे, और क्यों ग्रो करता है, ताकि उसको सारे न्यूट्रिशन उस प्लांट के मिल सके। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे अपन ने पैरासिटिक पढ़ लिया। अब होता है इंसेक्टिवर्स प्लांट, जिसको हम बोलते हैं कार्निवर्स प्लांट। अब भाई कार्निवर तो भाई हमने ह्यूमंस सुन लिए, हमने एनिमल्स सुन लिए कि एनिमल्स ऐसे होते हैं, कार्निवर्स होते हैं, प्लांट भी होते हैं क्या? तो जी हाँ, प्लांट भी होते हैं। ऐसे बहुत सारे हमारे प्लांट हैं जिनको हम कार्निवर्स कहते हैं, जिनके लिए सही वर्ड है इंसेक्टिवर्स प्लांट। ठीक है, अब ये इंसेक्टिवर्स प्लांट क्या कहते हैं, आपने कई बार चैनल्स में देखा होगा कि एक ऐसा प्लांट है जो कि किसी तर, इस तरह से किसी इंसेक्ट को अपने अंदर रखा हुआ है। ये ऐसा क्यों करते हैं? इसलिए करते हैं कि जनरली वो सारे प्लांट जो ऐसी सॉइल में लगते हैं जहां पर नाइट्रोजन का कंटेंट कम हो। किसका कंटेंट कम हो? नाइट्रोजन का, जो कि उनको सॉइल से नहीं मिल पा रहा, ना, ना ही वहां पर कुछ ऐसे बैक्टीरियाज हैं जो कि उनको नाइट्रोजन दें। ठीक है, तो ऐसे प्लांट जो कि ऐसी सॉइल में लगते हैं जहां पर नाइट्रोजन उनको सॉइल से ना मिले, तो वो इस केस में क्या करते हैं, इंसेक्ट्स को खाते हैं और अपनी ये जो कमी है न्यूट्रिशन की, नाइट्रोजन की और दूसरे न्यूट्रिशन की, उनको खा करके पूरा करते हैं। ठीक है, तो वेल यहाँ पर आप देख रहे हो कि कैसा ही प्लांट है यहाँ पे। ठीक है, सो ये सभी प्लांट क्या कहलाते हैं, जैसे कि पिचर प्लांट, पिचर प्लांट इसका एग्जाम्पल है जो कि किसी इंसेक्ट को खा करके अपनी न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट को पूरा करता है। ठीक है, अब आप सोचेंगे कि सॉइल से ही क्यों, क्योंकि जो नाइट्रोजन का कंटेंट है ना वो एटमॉस्फेयर से उतना अच्छी तरीके से प्लांट एब्जॉर्ब नहीं कर पाते, तो वो सॉइल से लेते हैं। ठीक है, तो जो प्लांट सॉइल से भी नहीं ले पाए या फिर ऐसी सॉइल में लगे हों जहाँ नाइट्रोजन नहीं होता, तो जनरली ऐसे प्लांट्स पिचर प्लांट्स या ऐसे सारे प्लांट्स होते हैं जो कि ऐसी सॉइल में लग जाते हैं और फिर अपनी नाइट्रोजन रिक्वायरमेंट को इंसेक्ट्स को खाकर पूरा करते हैं। तो a plant which fulfills its nitrogenous need by eating the insect is called an insectivorous plant. कैसे याद रखोगे इस वर्ड को? इंसेक्ट। ठीक है, यहाँ फर्स्ट में लिखा हुआ है इंसेक्ट, तो आपको उसको देख के बिल्कुल समझ जाना कि हाँ ये वही वाला प्लांट है जो कि इंसेक्ट को खाता है। तो इंसेक्टिवोरस प्लांट्स वो प्लांट होते हैं जो कि अपनी नाइट्रोजनियस नीड को किसी इंसेक्ट को खा करके पूरा करते हैं। Insect eating plants are called the insectivorous plant, या फिर जो इंसेक्ट को खाएं उसे अपन इंसेक्टिवोरस प्लांट कहते हैं। There are few plants which can trap insects and digest them. Well, बहुत सारे प्लांट्स नहीं होता। अब आपने देखा होगा कि आपको जनरली बहुत सारे प्लांट ऐसे मिलते हैं जो नॉर्मल फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस करते हैं, लेकिन इंसेक्टिवर्स देखने को कम मिलते हैं क्योंकि ये होते कम हैं। ठीक है, तो बहुत ही फ्यू प्लांट्स हैं जो कि इंसेक्ट्स को ट्रैप करके उसको डाइजेस्ट कर लेते हैं। Such plant plant may be green और of some of the other colour. ये जो पिचर प्लांट है, जैसे यहाँ पे ग्रीन है, ये पिंक कलर का भी होता है, रेडिश कलर के भी होते हैं। ठीक है, तो पिचर ऐसा उनका एक ग्लास लाइक स्ट्रक्चर के भी आपको ये प्लांट्स देखने को मिलेंगे। तो ये जो प्लांट है वो ग्रीन भी हो सकते हैं और दूसरे कलर्स के भी हो सकते हैं। A pitcher plant is a carnivore plant also called as a insectivorous plant. इसका एग्जाम्पल याद रखेंगे कौन सा? पिचर प्लांट। जैसे अपन ने पैरासिटिक प्लांट में याद रखा था कस्कूटा, इसमें क्या याद रखोगे आप? पिचर प्लांट। ओके, और इंसेक्ट से याद रखना कि वो प्लांट जो कि इंसेक्ट को खाते हैं। क्यों खाते हैं? ताकि नाइट्रोजन की कमी को पूरा कर पाए। ठीक है, तो ये हो गया आपका इंसेक्टिवर्स प्लांट, जिसको अपन कार्निवर्स भी कहते हैं। और जरूरी पॉइंट्स इसके बारे में, Carnivorous plants are plants that eat insects and other animals, small animals. Carnivorous plants grow in a soil that has a little nitrogen. जैसा मैंने आपको बताया था कि जनरली वहां लगते हैं जहां पर आपकी नाइट्रोजन कम हो। All living things must have the nitrogen. The inside of the pitcher. अब देखिए ये जो आ, सारे लिविंग थिंग्स हैं सभी को नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट होती है। ठीक है, तो वेल इनके नाइट्रोजन की कमी के लिए इंसेक्ट्स खाते हैं ये। अब इनके अंदर ऐसा क्या होता है कि ये इंसेक्ट्स इनके अंदर फंस जाते हैं। तो the inside of the pitcher is waxy. जो पिचर प्लांट होता है उसका इनसाइड थोड़ा सा वैक्स टाइप का होता है, तो जब भी कोई इंसेक्ट उसमें जाता है उसको अंदर की तरफ खींच करके उसको वहीं फंसा लेता है। So and at the bottom it has a downwards pointing hair And on on the trap bugs can not escape the eventually they eventually die. देखो क्या होता है कि जो भी इसमें बग जा करके फंसता है तो क्योंकि उसमें वैक्स है पहली चीज़ तो वो ऊपर, तो वैक्स में फंसने के कारण वो ऊपर नहीं आ पाता। दूसरी चीज़ इसमें हेयर्स होते हैं अंदर की तरफ, ऐसे डाउनवर्ड्स हेयर, ठीक है, ये ऐसे बहुत सारे हेयर्स इसमें होते हैं जिसकी वजह से क्या होता है कि वो ऊपर निकल ही नहीं पाता, वहीं पर कहीं फंस जाता है और धीरे धीरे खत्म हो जाता है। और जैसे ही वो डाई होता है तो इसके अंदर जितने भी एंजाइम्स होते हैं प्लांट के अंदर, वो उसको इंसेक्ट को डाइजेस्ट कर करके जितना भी नाइट्रोजन कंटेंट है उससे बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। तो पिचर प्लांट कैसे आ, काम करता है अगर कहीं आपसे पूछा जाए तो आप बता सकते हैं कि पिचर प्लांट के अंदर थोड़ा वैक्सी मटेरियल होता है। दूसरी चीज़ इसका जो स्ट्रक्चर होता है थोड़ा सा हेयरी होता है, इसलिए जब भी कोई इंसेक्ट या बग इसके अंदर आकर के फंसता है तो वैक्स की वजह से ऊपर नहीं जा पाता और हेयर्स की वजह से वो ट्रैप हो जाता है और वहीं पर मर जाता है। फिर जो प्लांट के एंजाइम्स होते हैं वो उसको डाइजेस्ट करते हैं, डाइजेस्ट करने के बाद नाइट्रोजन जितना भी हेल्पफुल है वो अपने प्लांट के ग्रोथ के लिए उसे एब्जॉर्ब कर लेते हैं। क्लियर? सो नेक्स्ट आता है ग्रुप अपना स्पेरोथ्रोप्स। अभी हमने सारी चीजें पढ़ते जा रहे हैं, बिल्कुल ध्यान रखना है, रिवीजन है। तो हमने फोटोसिंथेसिस पढ़ लिया है, न्यूट्रिशंस क्या होते हैं, कौन कौन से न्यूट्रिशन की जरूरत हमारे प्लांट्स को सबसे ज्यादा पड़ती है। फिर हमने आपको पैरासिटिक प्लांट्स के बारे में बताया, इंसेक्टिवर्स के बारे में बताया। अब है आपका स्पेरोथ्रोप्स। अब स्पेरोथ्रोप्स क्या होता है, तो जैसे ही स्पेरोथ्रोप वर्ड बोला जाए तो आपको याद आना चाहिए बैक्टीरिया, फंगी, ठीक है, या आपका ये जो इस तरीके का स्ट्रक्चर आप देखते हो जिसको आप मशरूम कहते हो, ये सभी एक फंगी का ही टाइप है, ठीक है। तो इनका आपको इमेज याद होना चाहिए। तो स्पेरोथ्रोप्स क्या होते हैं? स्पेरोथ्रोप्स वो होते हैं जो कि डेड ऑर्गेनिज्म की मदद से अपने अपने न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट को पूरा करें। सो स्पेरोथ्रोप, जिसे अपन स्पेरोब या स्पेरोवेंट भी कहते हैं, जो ऐसे, ऐसे तरीके के ऑर्गेनिजम्स होते हैं that feeds by absorbing dead organic matter, ठीक है, जो कि डेड ऑर्गेनिक मैटर को खाने का काम करते हैं, ठीक है। Most saprotrophs are bacteria and fungi, और ज्यादातर स्पेरोथ्रोप्स क्या होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं और फंगी होते हैं। स्पेरोथ्रोप्स याद रखेंगे, एक ये भी एक तरीके का प्लांट ही है, एक ऐसे तरीके का प्लांट जो कि डेड ऑर्गेनिज्म को खाएगा, ठीक है, जिसको अपन क्या कहते हैं, बैक्टीरिया या फिर फंगी, ठीक है। अब ऑर्गेनिजम्स बहुत सारे तरीके के हो सकते हैं, इनमें भी बैक्टीरियाज भी होते हैं, फंगी भी हो सकते हैं, लेकिन मेजर स्पेरोथ्रोप्स को अगर पढ़े तो पहला होता है fungi. Fungi are among the most efficient and decomposing complex organic molecule and recycling those nutrition back into the soil. Fungi का क्या काम होता है, बड़े बड़े कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स को छोटा छोटा टुकड़ों में कर करके वापस से सॉइल में उस न्यूट्रिशन को पहुंचाने का काम ये फंगी करते हैं। फंगी को आपने और कहाँ देखा होगा, आपके ब्रेड पर। अगर आपने थोड़ा सा आपका आ, मौसम थोड़ा मॉइस्ट है या फिर एक दो दिन के लिए ब्रेड को बाहर छोड़ दिया तो आप देखोगे कि उसमें ग्रीन ग्रीन से डॉट्स बन जाते हैं या ब्लैक डॉट बन जाते हैं। वो क्या होता है, वो फंगी होता है, ठीक है। नेक्स्ट होता है बैक्टीरिया। तो bacteria are well known decomposer of dead animal flesh and are efficient at converting animal tissues to simple organic compound.
तो बेसिकली अगर स्पेरोथ्रोप्स को आपको याद रखना है तो आप कैसे याद रखोगे कि वो सारे ऑर्गेनिजम्स जो कि मदर नेचर को वापस से न्यूट्रिशन उनकी सॉइल में पहुंचाने का काम करें, वो स्पेरोथ्रोप्स होते हैं। ये क्या करते हैं, किसी भी डेड मटेरियल को खाएंगे, खा खा कर उसको छोटे-छोटे सब्सटेंसेस में तोड़ देंगे और इस तरह से तोड़ते हैं कि वो धीरे-धीरे सॉइल में मिल जाए। तो इनको एग्जाम्पल्स अपन पढ़ रहे हैं तो अपन ने फंगस पढ़ लिया, बैक्टीरिया पढ़ लिया। तो बैक्टीरिया क्या होगा, कोई भी डेड एनिमल है, डेड प्लांट है, डेड ह्यूमन बॉडी है, उसको धीरे-धीरे बैक्टीरिया खाते जाते हैं और जो भी न्यूट्रिशंस हैं वो सॉइल में घुलाते जाते हैं, ठीक है, जिसका यूज किस लिए किया जाता है, ऐसा फर्टिलाइजर भी किया जाता है। सो, ये तो बैक्टीरिया हो गया। इसके अलावा पानी के अंदर भी इस तरीके के मोल्ड्स होते हैं जिसको अपन वाटर मोल्ड्स कहते हैं। वाटर मोल्ड्स और the oomycetes are the common in fresh and salt water environment throughout the world. Some species, particularly those found in the order Sparoglinales, are saprotrophs and decompose both plants and animal material. तो वेल, आपको स्पोरोथ्रोप्स, हमें तो फिलहाल स्पेरोथ्रोप्स के बारे में जो जानकारी चाहिए थी वो हमें मिल गई है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल याद रखने वाले हैं हम कि वो सारे ऑर्गेनिजम्स जो कि डेड ऑर्गेनिक मैटर को खाने का काम करें, उनको डिकम्पोज करने का काम करें, वो स्पेरोथ्रोप्स कहलाते हैं, जिनके एग्जाम्पल हमने फंगी पढ़ा, बैक्टीरिया पढ़ा और वाटर मोल्ड्स पढ़े। अब फंगी में सबसे अच्छा एग्जाम्पल जो आपने देखा होगा वो देखा होगा ये मशरूम को, जिसको हम भी यूज करते हैं, ठीक है। तो ये भी एक तरीके का क्या है, स्फेरोथ्रोप्स है, जो कि डेड ऑर्गेनिक मैटर पर आपने देखा होगा कि प्लांट्स के नीचे की तरफ ये उगना शुरू हो जाते हैं क्योंकि वहाँ के मैटर को खा कर के बड़े होते हैं। लेकिन इसके न्यूट्रिशंस इतने अच्छे होते हैं कि हमारी बॉडी को बहुत हेल्पफुल करता है, बहुत हेल्पफुल रहता है हमारी बॉडी के लिए, इसलिए हम इसको जनरली इसको खाने में यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अपना था स्फेरोथ्रोप्स। अब भाई बारी आती है कि how nutritions are replenished replenished in the soil, ठीक है। तो भाई न्यूट्रिशन जो है वो सॉइल में किस तरह से मिलता है, इसके बारे में ज़रूरी कुछ पॉइंट्स हैं। जैसे जब आप ये, मैं आपको सारी चीज़ें पढ़ाऊंगी तो आपको मैं बताऊंगी कि एक राइजोबियम नाम का बैक्टीरिया होता है, ठीक है। ये अपने एक प्लांट के साथ में इतने अच्छे तरीके से घुल मिल के रहता है कि प्लांट इसको खाना देता है और ये उसको नाइट्रोजन देता है। तो ये सब कहानी क्या है, चलिए जानते हैं हम कि न्यूट्रिशन कैसे सॉइल के अंदर मिलते हैं या फिर हम उसमें कोई चीज़ ऐसी डालें कि न्यूट्रिशन उसमें जाकर के मिल जाए। तो वेल, सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, अगर सॉइल को बहुत अच्छे तरीके से न्यूट्रिशन से भरपूर बनाना है, पहली चीज़ तो न्यूट्रिशन की कमी क्यों आती है, हमने एक बार कोई क्रॉप्स लगा दी, ठीक है, या एक बार कोई प्लांट लग गया तो सॉइल के जितने न्यूट्रिशन थे वो उसने ले लिए। अब अगर उसमें आ, क्या ना हो, ऑटोमेटिकली उसमें अगर फर्टिलाइजर डेवलप नहीं हो रहा है तो सॉइल को वापस से न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा। पहले वाले प्लांट ने सारा ले लिया न्यूट्रिशन, अब जो दूसरा प्लांट उसमें ग्रो करेगा उसको चाहिए, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हम उसमें फर्टिलाइजर डालेंगे या मैन्योर डालेंगे, ठीक है। So nutrition are replenished in the soil by adding the fertilizer and manures. Nitrogen can be replenished in the soil by growing the leguminous crops, ठीक है।
अब ये लिग्यूमिनस क्रॉप्स कौन सी होती हैं? तो जितनी आपकी दाल वाली फसल होती है, चना हो गया, ठीक है, वो सारी फसलें लिग्यूमिनस क्रॉप्स कहलाती हैं। ये लिग्यूमिनस क्रॉप्स में ऐसा क्या होता है कि नाइट्रोजन जो है वो सॉइल को मिल जाए, तो अभी बताते हैं। Nutrients in the soil are replenished by adding the fertilizer and manure. Fertilizer and manure contain plants nutrients and minerals like nitrogen, phosphorus and potassium. जब आप फर्टिलाइजर या मैन्योर डालोगे तो उससे सॉइल को क्या मिलेगा? उससे सॉइल को वही एनपीके मिलेगा, that means nitrogen, phosphorus and potassium. They need nitrogen in a soluble form. ठीक है, उन्हें नाइट्रोजन कैसे चाहिए होती है? सॉल्युबल फॉर्म में। The bacterium called the rhizobium can take atmospheric nitrogen and convert it into a soluble form. एक बैक्टीरिया होता है राइजोबियम जो कि नाइट्रोजन को ले लेता है एयर से और उसे सॉल्युबल फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। तो अब ये बनाता है भाई, ये जो बैक्टीरिया वो रहता कहाँ है? तो जितने भी अभी मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पे एक लाइन लिखी हुई है कि लिग्निनस क्रॉप्स जो होती हैं, जो भी आपकी दाल वाली क्रॉप्स होती हैं, वो सभी नाइट्रोजन को बहुत अच्छा बना देती हैं सॉइल में, मतलब नाइट्रोजन का कंटेंट बढ़ जाता है। कैसे बढ़ जाता है? तो उन सारी प्लांट्स के साथ में नीचे रहता है राइजोबियम, यहाँ पर देख पा रहे हो आप जैसे कि, तो ये राइजोबियम क्या करता है, एटमॉस्फेरिक से, एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन को एब्जॉर्ब करेगा, उसे सॉइल में घोल देता है और वही सॉइल जो है या फिर उसके रूट्स में ले आता है और ये जो नाइट्रोजन है फिर प्लांट अपना यूज करता जाता है और साथ ही साथ सॉइल भी नाइट्रोजन से अच्छे भर जाती है। तो वेल, ये जो दोनों का रिलेशन है उसको कहते हैं symbiotic relationship. The bacteria called rhizobium can take atmospheric nitrogen and convert it into a soluble form, but rhizobium cannot make its own food. लेकिन वो अपना खाना खुद नहीं बना पाता। So it lives in the roots of the gram, peas, moong, beans and other legumes and provides them with nitrogen. ठीक है, ये क्या करेगा राइजोबियम? अपना खाना खुद नहीं बना पाता, लेकिन ऐसे प्लांट्स के रूट्स में रहता है जिनके नाम मैंने अभी आपको बताए हैं, और उनको क्या करता है, उनसे खाना लेता है और उनको नाइट्रोजन सॉल्युबल फॉर्म में देता है। In return the plants provide food and shelter to the bacteria. They thus have a symbiotic relationship. Relationship. अब आपको कहीं क्वेश्चन पूछा जाएगा कि सिम्बायोटिक रिलेशनशिप क्या है प्लांट और बैक्टीरिया के बीच में, तो आप बता दीजिएगा राइजोबियम के बारे में। ठीक है, so this this association is of great significance for the farmers. They do not need to add nitrogen fertilizer to the soil in which leguminous plants are grown. ठीक है, तो भाई ये जो आपका एसोसिएशन है वो बहुत अच्छा हो जाता है फार्मर्स के लिए कि भाई हम दाल वाली फसलें लगा दें, दाल के सारे क्रॉप्स लगा दें, तो ऑटोमेटिकली नाइट्रोजन जो है वो सॉइल में मेंटेन हो जाएगा। फिर जो नेक्स्ट क्रॉप लगाएंगे उसमें आपको वैसा फर्टिलाइजर नहीं डालना पड़ेगा जिसमें नाइट्रोजन कंटेंट हो। ठीक है, तो वेल ये क्या था आपका, ये था कि how nutrition is replenished in the soil. तो सॉइल को वापस से न्यूट्रिशन जैसा बनाने के लिए हमें उसमें फर्टिलाइजर और मैन्योर डालने पड़ते हैं। साथ ही साथ लिग्मिनस प्लांट को अगर आप लगाओगे तो जो नाइट्रोजन कंटेंट है सॉइल में वो उसको आसानी से मिल जाएगा। कैसे मिल जाएगा? क्योंकि वहां पर होता है राइजोबियम नाम का बैक्टीरिया जो कि सिम्बायोटिक रिलेशनशिप रखता है लिग्मिनस प्लांट के साथ, उनको देता है नाइट्रोजन सॉल्युबल फॉर्म में, और उसके एवज में जो आपका प्लांट है वो उसे क्या दे देता है, वो उसे दे देता है फूड और शेल्टर। क्लियर? सो यहाँ तक तो अपन ने सारे टॉपिक्स कवर कर लिए हैं जो इस chapter 1 में आपको पढ़ना थे, nutrition in plants रिलेटेड थे। अब बारी आती है कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, जो पूछा जा सकते हैं। जैसे fungi appear in the rainy season because of the moisture and humidity available in the atmosphere during the rainy season. अब जो फंगी है उसका, उसको मेनली क्या चाहिए होता है, उसे चाहिए होता है मॉइस्चर। तो आपको पूछा गया होगा कि भाई रेनी सीजन में इतने ज़्यादा फंगस क्यों होती है, क्योंकि जो फंगी है वो रेनी सीजन में ज़्यादा होती है क्योंकि वो मॉइस्चर और ह्यूमिडिटी में ही अपने आप को ग्रो करती है, और रेनी सीजन में मॉइस्चर ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए रेनी सीजन में हमें फंगस ज़्यादा देखने को मिलती है। Fungi can also penetrate your skin, affect your organs and cause a body-wide, uh, systematic infection. ठीक है, uh, ये जो आपकी फंगस है, फंगस की वजह से कभी आपने देखा होगा कि किसी किसी को स्किन में फंगल इन्फेक्शन हो गया है, तो जो फ-, फंगस है वो स्किन को, हमारी बॉडी को कई तरीके से क्या कर सकती है, इफेक्ट कर सकती है। Some common types of fungal infection includes athlete's foot, jock itch. ये आपने सुना होगा कि भाई हमारे पैर में कुछ हो गया है, बारिश के टाइम पे जनरली आपको लगता है कि भाई किस-, कोई बोलता है कि शू कट हो गया है, शू ने काट लिया है, ऐसा कर, करके हम कई बार कई सारे तरीके की डिसीजेस देखने को, हम सुनने को मिलती है। तो ये सभी किसके कारण होती हैं, तो ये सभी फंगस के कारण होती हैं। Fungi like yeast and mushrooms are useful, but some fungi causes diseases in plants, animals, including humans. कुछ फंगस हमारे काम की भी होती हैं, जैसा कि अपन ने यीस्ट और फंगस, अ, मशरूम के बारे में सुना है। मशरूम को तो हम खाते ही हैं। यीस्ट जो है उसकी मदद से हम कई तरीके के डो बनाते हैं, जैसे भटूरा अपन बनाते हैं, ब्रेड मोल्ड बनाते हैं। तो ये जितने भी मोल्ड्स हैं वो सब यीस्ट की मदद से बनते हैं। लेकिन जो कई फंगी हैं वो कई तरीके के डिसीजेस को भी बना सकते हैं। Some fungi are also used and as medicines. कुछ फंगीज जो होती हैं उनका यूज हम मेडिसिन की तरह करते हैं। ओके, तो ये तो फंगी के बारे में जान लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब है mosquito, bed bugs, leech, leeches, leeches that suck, that suck our blood are also parasites. ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि भाई इनमें से ये सारी चीजें क्या पैरासाइट कहलाएँगी, तो जी हाँ बिल्कुल कहलाएँगी, क्योंकि ये हमारे ऊपर डिपेंड करते हैं, हमारे बॉडी के ब्लड के ऊपर डिपेंड करते हैं। ठीक है, तो इसलिए ये भी क्या हो जाएँगे, पैरासिटिक, अ, कहलाएँगे। सो ग्रीन हाउस क्या होता है? Green green house provides the favourable condition for the many fruits and vegetable crops, like it always gives favourable temperature, heat, light etcetera.
ग्रीन हाउस जो होता है उसकी वजह से एक फेवरेबल टेम्परेचर मिल जाता है। किसको मिल जाता है? हमारे प्लांट्स को। एक जैसी हीट लाइट मिल जाती है, आप ये याद रख सकते हैं, ठीक है। तो टेम्परेचर, हीट और लाइट एक फेवरेबल कंडीशन में मिलने लग जाता है ग्रीन हाउस की वजह से, जिससे प्लांट जो है वो प्रॉपर तरीके से ग्रो करते हैं। By growing fruits and vegetable crop inside large greenhouses, their growth can be enhanced as they weather, as the weather temperature growing seasons can be optimized. क्योंकि ग्रीन हाउस की मदद से हम अकॉर्डिंग जैसा प्लांट है उसके हिसाब से उसको वेदर दे सकते हैं, उसके हिसाब से टेम्परेचर दे सकते हैं, ठीक है, सब कुछ हम ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, मतलब कंट्रोल कर सकते हैं। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट का क्या फ़ायदा है? तो ग्रीन हाउस इफेक्ट का ये फ़ायदा है कि हम हमारे अकॉर्डिंग, प्लांट के अकॉर्डिंग उसको टेम्परेचर, वेदर कंडीशन प्रोवाइड कर सकते हैं, इसलिए जो प्लांट है वो प्रॉपर तरीके से ग्रो कर लेता है किसी भी सीजन में, ठीक है। तो ये ग्रीन हाउस का इफेक्ट था। तो वेल, यहाँ पे ख़त्म करते हैं हम हमारा chapter 1 का कंप्लीट वन शॉट रिवीजन। इस पूरे Video में मैंने आपको सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए हैं, तो भाई एग्जाम हो या कुछ भी प्रिपरेशन आप कर रहे हो उसके पहले इस Video को ज़रूर देख लें, तो आप एग्जाम में बहुत अच्छे नंबर पा लेंगे, ठीक है। इसके बाद अगर आप सॉल्यूशन करने से पहले भी देखना चाहते हो कि भाई चैप्टर क्या है, या एग्जाम्पलर करने से पहले भी चैप्टर देखना चाहते हो, तो भी आप इस Video को फॉलो कर सकते हो, ठीक है। कहाँ से देख सकते हो ये Video? तो वेल आप देख सकते हो W W dot magnet brains dot com पर जाकर के, यहाँ नीचे की तरफ आपको वन शॉट रिविजन दिख जाएगा, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको Science का ये Video देखने को मिलेगा। वेल, अगर आपको हमारे सारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो आप इसे शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ और उनके साथ जो कि किसी और क्लास में भी है, क्योंकि हम दे रहे हैं 100% free classes from kindergarten to class 12। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि जो भी रिसेंट अपडेट है वो तुरंत आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट Video में। Till then stay happy, stay healthy और पढ़ते रहिए। वन शॉट रिवीजन ले लेंगे तो बहुत फायदा होगा। चलिए, थैंक यू सो मच।